आज का स्पेशल वीडियो है अचार मसाले का। तो चलिए इंस्टेंट हम देख लेते हैं कि अचार मसाला घर पे कैसे बनाया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है आमचूर पाउडर दो चम्मच। ये सारे मसाले हमें लगने वाले हैं। एक चम्मच फेनुग्रीक यानी मेथी दाना, पाँच चम्मच सौंफ, चार चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा और दो चम्मच राई। अभी हम जो है ना यहाँ पे तीन से चार लौंग का भी यूज़ करने वाले हैं और half tablespoon black pepper. Amchur powder अलग रख लीजिए और सारे मसालों को अभी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट करने से इन सारे मसालों की जो टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा एनहेंस हो जाएगी। अगर इस तरीके से आप भी घर पर अचार का मसाला बना के रख देंगे तो आप कभी भी कोई भी मसाला, कोई भी सॉरी अचार बना सकते हैं। अभी मेरी बहुत सारी अचार की रेसिपीज़ भी आने वाली है, तो देखते रहिए Pretty kitchen और प्लीज़ प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। ये देखिए दो से तीन मिनट में ये रोस्ट करके हो चुका है। इनको बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, थोड़ा सा इनको हल्का सा हमें रोस्ट करना है। अभी हम इसको कोर्स ग्राइंड कर लेंगे। बहुत बहुत बारीक नहीं करना है, दरदरा इसको पीसना है। अभी हम ये जो मसाला है ना इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं, इसको आ, आ, स्टोर कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे जो है आ, इसके साथ अभी हम नमक नहीं डालने वाले हैं, यानी काला नमक और जो नॉर्मल नमक होता है सादा नमक, वो हम यहाँ पे नहीं डालेंगे क्योंकि अलग-अलग अचार के साथ अलग-अलग नमक की क्वांटिटी लगती है। यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ तीन tablespoon red chilli powder इसके साथ, क्योंकि अगर थोड़ा सा तीखा खट्टा और अच्छा मसालेदार रहे अचार तो बहुत टेस्टी लगता है। जितना क्वांटिटी अभी हमने लिया है आ, मसालों की, उसके साथ तीन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाँ वन फोर्थ टेबलस्पून हल्दी मैं यहाँ पे मिलाने वाली हूँ। तो आप जो भी चम्मच या फिर टेबल सॉरी स्पून ले लेंगे यहाँ पे, तो उसी के साथ उसी मेजरमेंट से सारे मसाले आपको यहाँ पे लेने हैं। ओके, तो ये लीजिए हमारा बिल्कुल ड्राई इंग्रेडिएंट्स का रेडी है पूरा मिक्सचर। और यहाँ पे हम लास्ट में मिलाएंगे आमचूर पाउडर, और आमचूर पाउडर मिलाने के साथ हमारा अचार का मसाला हो गया है रेडी। आप जब भी चाहिए इसको यूज़ कर लीजिए। तो मेरे बहुत सारी रेसिपीज़ आने वाली है, देखते रहिए Pretty kitchen. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.